जय भोलेनाथ। आप सभी पर भोलेनाथ की कृपा सदा बनी रहे। हिंदू पंचांग के अनुसार हर महीने के कृष्ण पक्ष की चतुर्दशी तिथि को मासिक शिवरात्रि का व्रत रखा जाता है, लेकिन फाल्गुन महीने की चतुर्दशी तिथि को महाशिवरात्रि के रूप में मनाते हैं। इस दिन भगवान Shiv की विशेष पूजा अर्चना की जाती है। भगवान Shiv का रुद्राभिषेक और जलाभिषेक किया जाता है। महिलाएं अखंड सौभाग्य की प्राप्ति के लिए इस दिन व्रत रखती हैं। भगवान Shiv के भक्त इस दिन निर्जल निराहार या फलाहार ग्रहण करके उपवास करते हैं और रात्रि जागरण करते हैं। महाशिवरात्रि पर्व मनाने से जुड़ी हुई बहुत सारी पौराणिक कथाएं हैं, जिनमें से पहली पौराणिक कथा के अनुसार फाल्गुन महीने के कृष्ण पक्ष की चतुर्दशी तिथि पर भगवान Shiv सबसे पहले शिवलिंग रूप में प्रकट हुए थे। इस कारण से इस तिथि को भगवान Shiv के ज्योतिर्लिंग के प्राकट्य रूप में हर वर्ष महाशिवरात्रि के रूप में मनाया जाता है। Shiv पुराण के अनुसार शिवजी के निराकार स्वरूप का प्रतीक लिंग शिवरात्रि की पावन तिथि की महानिशा में प्रकट होकर सबसे पहले श्री ब्रह्मा और विष्णु भगवान जी द्वारा पूजित हुआ था। दूसरी पौराणिक कथा के अनुसार महाशिवरात्रि के दिन ही भगवान Shiv और देवी पार्वती जी का विवाह हुआ था। फाल्गुन चतुर्दशी तिथि पर भगवान Shiv ने वैराग्य छोड़कर देवी पार्वती संग विवाह करके गृहस्थ जीवन में प्रवेश किया था। इसलिए हर वर्ष फाल्गुन चतुर्दशी तिथि को भगवान Shiv और माता पार्वती के विवाह की खुशी में यह पावन त्योहार मनाया जाता है। इस दिन जगह जगह पर भगवान Shiv की बारात भी निकाली जाती है। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार महाशिवरात्रि पर व्रत, पूजा और जलाभिषेक करने से वैवाहिक जीवन से जुड़ी हुई तमाम तरह की परेशानियां, तमाम तरह की समस्याएं दूर हो जाती हैं। दाम्पत्य जीवन में सुख समृद्धि के साथ ही मधुरता आती है। अन्य देवी देवताओं का पूजन, व्रत आदि दिन में ही किया जाता है, इसलिए सभी लोगों के मन में ये प्रश्न जरूर उठता होगा कि भगवान Shiv को रात्रि ही इतनी प्रिय क्यों है और शिवरात्रि की पूजा रात्रि में ही क्यों की जाती है। Shiv पुराण में इस जिज्ञासा का समाधान करते हुए बताया गया है कि भगवान Shiv संहार शक्ति और तमोगुण के अधिष्ठाता हैं, इसलिए तमोमयी रात्रि से उनका लगाव होना कोई अस्वाभाविक बात नहीं है। रात्रि संहार का प्रतिनिधि होती है। उसका आगमन होते ही सबसे पहले प्रकाश का अंत होता है, उसके बाद जीवों की दैनिक क्रियाओं का संहार और अंत में निद्रा द्वारा चेतना का संहार होता है। हमारे द्वारा किए गए पाप ही हमारे दुखों का कारण होते हैं और महाशिवरात्रि के दिन किए गए रुद्राभिषेक से या जलाभिषेक से ये सभी पाप नष्ट हो जाते हैं और भगवान Shiv की कृपा से ऐसे भक्त अंत में मोक्ष के भागी होते हैं।
आज के दिन भगवान Shiv के दिव्य ज्योतिर्लिंगों के दर्शन भी करने चाहिए। ऐसा कर पाना सभी के लिए संभव नहीं है, लेकिन एक ऐसा स्तोत्र है जिसका पाठ या श्रवण करके आप घर बैठे ही दिव्य ज्योतिर्लिंगों के दर्शन करने का पुण्य प्राप्त कर सकते हैं। कथा के साथ साथ आपको इस दिव्य स्तोत्र के बारे में भी बताया जाएगा, इसलिए आप सभी से अनुरोध है कि आप वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा।
भगवान Shiv के सबसे प्रमुख धामों में एक धाम है केदारनाथ धाम, जो कि जागृत महादेव के नाम से भी प्रसिद्ध हैं। केदारनाथ धाम के दर्शन करने के लिए भक्त सालों साल इंतजार करते हैं, क्योंकि ऐसा कहा जाता है कि जब तक भगवान का बुलावा नहीं आता, जब तक भगवान खुद अपने भक्तों को दर्शन के लिए नहीं बुलाते, तब तक भक्तों को उनके दर्शन करने का सौभाग्य प्राप्त ही नहीं होता। भगवान भोलेनाथ बहुत ही दयालु हैं और अपने भक्तों के लिए वो कुछ भी कर सकते हैं। कहा जाता है कि भोले बाबा जिसे दर्शन देने की ठान लेते हैं उसे दर्शन देकर ही रहते हैं। केदारनाथ धाम की चढ़ाई को बहुत मुश्किल माना जाता है। बहुत ही कठिनाइयों को पार करके श्रद्धालु बाबा के दर्शन करते हैं। ऐसा कहा जाता है कि एक बार एक Shiv भक्त अपने गांव से केदारनाथ धाम की यात्रा पर निकला। पहले यातायात की सुविधाएं तो थी नहीं, इसलिए वह भक्त पैदल ही निकल पड़ा। रास्ते में जो भी मिलता उससे केदारनाथ का मार्ग पूछ लेता और मन में भगवान Shiv का ध्यान करता रहता। इस प्रकार चलते चलते उसको कई महीने बीत गए। रास्ते में उसे बहुत सारी परेशानियों का सामना करना पड़ा, लेकिन उसने हार नहीं मानी। उसे तो बस बाबा के दर्शन ही करने थे। और आखिरकार चलते चलते वह भक्त एक दिन केदारनाथ धाम पहुंच ही गया। केदारनाथ धाम के कपाट छह महीने खुले रहते हैं और छह महीने बंद रहते हैं। वह भक्त जब उस समय वहां पहुंचा तब मंदिर के द्वार बंद हो रहे थे। ये देखकर उस भक्त के तो प्राण गले में आ गए। उसने सोचा, मैं महीनों की लंबी तपस्या के बाद आज भोले बाबा के दर्शन करने केदारनाथ धाम आया हूँ और जब दर्शन करने की बारी आई तो यहाँ तो मंदिर के कपाट बंद हो रहे हैं। तब उसने पंडित जी से कहा, पंडित जी, मैं बहुत दूर से महीनों की यात्रा करके आया हूँ, कृपया बस एक क्षण के लिए ही आप दरवाजे खोलकर मुझे भोले बाबा के दर्शन करवा दीजिए। लेकिन केदारनाथ धाम का एक नियम है, वो है कि द्वार अगर बंद हो गए, एक बार बंद होने पर वह द्वार फिर छह महीने बाद ही खोले जा सकते हैं।
ये जानकर वह भक्त बहुत रोया, बार बार भगवान को याद करने लगा कि प्रभु बस एक बार दर्शन करा दो। वह बार बार पंडित जी से प्रार्थना कर रहा था, लेकिन किसी ने भी उसकी नहीं सुनी, क्योंकि नियम तो नियम होता है। मंदिर के पंडित जी बोले कि बेटा आप यहाँ अब छह महीने बाद ही आना, क्योंकि छह महीने के बाद ही यहाँ के अब द्वार खुलेंगे। यहाँ पर छह महीने बर्फ और भीषण ठंड पड़ती है। और ऐसा कहकर सभी लोग वहां से चले गए। वह भक्त वहीं पर बैठा रोता रहा। रोते रोते रात होने लगी और चारों तरफ अंधेरा हो गया। लेकिन उस भोले भक्त को विश्वास था कि भगवान Shiv उसे दर्शन अवश्य देंगे, उस पर जरूर कृपा करेंगे। वह बहुत लंबे समय से भूखा और प्यासा भी था। बहुत जोर से उसे भूख प्यास लग रही थी। उसने सहसा किसी की आने की आहट सुनी। देखा कि सामने एक सन्यासी बाबा उसकी ओर आ रहे हैं। वह सन्यासी बाबा जब उसके पास आए तो आकर उसके पास में बैठ गए। ये देखकर सन्यासी बाबा ने उससे पूछा, बेटा तुम कहाँ से आए हो? भक्त ने सारा हाल उन बाबा को सुना दिया और बोला, बाबा मेरा तो यहाँ पर आना ही व्यर्थ हो गया। बाबा जी ने उसे समझाया और खाने को भोजन दिया। फिर बहुत देर तक वह सन्यासी बाबा उस भक्त से बात करते रहे। बाबा जी को उस पर दया आ गई। फिर वह बोले, बेटा मुझे लगता है कि कल सुबह मंदिर जरूर खुलेगा और तुम दर्शन भी जरूर करोगे। बातों ही बातों में उस भक्त को न जाने कब नींद आ गई। सूर्य के मध्यम मध्यम प्रकाश के साथ ही उस भक्त की आंख खुली। उसने इधर उधर उन सन्यासी बाबा को देखा जो रात भर उसके साथ थे, लेकिन इस समय वो कहीं भी दिखाई नहीं दिए। इससे पहले कि वो कुछ समझ पाता, उसने देखा कि सामने से ही पंडित जी आ रहे हैं, वो भी अपनी पूरी मंडली के साथ। ढोल नगाड़े बज रहे थे। ये देखकर उसने पंडित जी को प्रणाम किया। फिर बोला, पंडित जी कल तो आपने कहा था कि मंदिर अब छह महीने बाद खुलेगा, इस बीच में कोई नहीं आएगा, लेकिन ये क्या, आप तो सुबह ही आ गए। पंडित जी ने उस भक्त को गौर से देखा, पहचानने की कोशिश की, फिर पूछने लगे, क्या तुम वही हो जो मंदिर का द्वार बंद होने पर आए थे और मुझसे बार बार आग्रह कर रहे थे कि एक बार द्वार खोल दो, मैं भोले बाबा के दर्शन कर लूं? तो क्या तुम छह महीने होते ही फिर वापस आ गए हो? उस भक्त ने आश्चर्य से कहा, नहीं पंडित जी, मैं तो कहीं भी नहीं गया। कल ही तो आप मुझे मिले थे और रात भर मैं यहीं पर सो भी गया था, मैं कहीं नहीं गया। ये बात सुनकर अब पंडित जी के आश्चर्य का कोई ठिकाना नहीं रहा। उन्होंने कहा, लेकिन मैं तो छह महीने पहले मंदिर बंद करके गया था और आज पूरे पूरे छह महीने के बाद ही यहाँ आया हूँ। तुम छह महीने तक यहाँ पर जिंदा कैसे रह सकते हो?
बात सुनकर पंडित जी और सारी मंडली हैरान थी कि इतनी भयानक सर्दी में, इतनी बर्फबारी में एक अकेला व्यक्ति कैसे छह महीने तक जिंदा रह सकता है। तब उस भक्त ने उन्हें सन्यासी बाबा के मिलने और उसके साथ की गई सारी बातें बता दी कि एक सन्यासी बाबा आए थे जो लंबे थे, जिनकी बड़ी बड़ी जटाएं थीं, हाथ में त्रिशूल और एक हाथ में डमरू लिए हुए थे, मृगशाला उन्होंने पहनी हुई थी। ये सुनते ही पंडित जी और सब लोग उस भक्त के चरणों में गिर गए और कहने लगे कि हमने तो सारी जिंदगी लगा दी, लेकिन प्रभु के दर्शन कभी नहीं पा सके। सच्चे भक्त तो तुम हो, तुमने तो साक्षात भगवान Shiv के ही दर्शन किए हैं और उन्होंने ही अपनी योग माया से तुम्हारे छह महीने को एक रात में बदल दिया, कालखंड को छोटा कर दिया। ये सब तुम्हारे पवित्र मन और तुम्हारे विश्वास के कारण ही हुआ है। इस कहानी की वजह से ही केदारनाथ धाम को जागृत महादेव के नाम से भी बुलाया जाता है। इसीलिए कहते हैं कि भक्तों के मन में श्रद्धा और भक्ति सच्ची होनी चाहिए, तो भोलेनाथ अपने भक्तों की पुकार जरूर सुनते हैं, उन्हें दर्शन भी किसी न किसी रूप में अवश्य देते हैं। आप सैकड़ों मील की यात्रा करके भी दूसरों का दिल दुखाते हैं तो आपकी वह तपस्या, साधना और महादेव का दर्शन धूल के बराबर हो जाता है। Shiv शंकर का नाम जपूं मैं, जपता रहता सुबह शाम, यही है सारे तीर्थ मेरे और यही है मेरे चारों धाम। जय भोलेनाथ। भक्तों, अब सुनिए शिवरात्रि के दूसरे पहर की कहानी। एक बार एक नगर में भगवान Shiv का बहुत ही भव्य मंदिर बना हुआ था, जहां पर हर साल दूर दूर से भक्तजन भगवान Shiv के दर्शन करने के लिए आते रहते थे। सावन का महीना था। दूर दूर से कांवड़िए कांवड़ लेकर भगवान Shiv का जलाभिषेक करने के लिए आए हुए थे। मंदिर का परिसर भक्तों की भारी भीड़ से भरा हुआ था। तभी अचानक आकाश में बिजली चमकी और सोने का एक थाल देखते ही देखते मंदिर के परिसर में उतर गया। उसी के साथ एक भविष्यवाणी भी हुई कि जो कोई भगवान शंकर का सच्चा भक्त और प्रेमी होगा उसी को ये थाल मिलेगा। मंदिर के परिसर में उपस्थित सभी लोगों ने ये भविष्यवाणी सुनी। धीरे धीरे वहां पर भीड़ इकट्ठी हो गई। जो लोग मंदिर की व्यवस्था देखते थे, पूजा पाठ करते थे, उन्हें तो पूरा विश्वास था कि ये थाल हमें ही मिलेगा, इसलिए वे भीड़ में सबसे आगे जाकर खड़े हो गए।
सबसे पहले एक पंडित जी आए और कहने लगे, देखिए, मैं प्रतिदिन महादेव का अभिषेक करता हूँ, इसलिए मैं ही भोलेनाथ का सबसे निकटवर्ती प्रेमी और भक्त हूँ, इसलिए ये थाल मुझे ही मिलना चाहिए। ऐसा कहकर पंडित जी ने थाल उठाया, लेकिन जैसे ही पंडित जी ने थाल उठाया वह सोने का थाल पीतल के थाल में बदल गया। ये देखकर पंडित जी बड़े शर्मिंदा हुए। उन्होंने थाल को वापस जगह पर रखा और वहां से चले गए। इसी प्रकार वहां पर उपस्थित सभी पंडितों ने बारी बारी से खुद को आजमाया, लेकिन शायद उनमें से कोई भी सच्चा भक्त था ही नहीं। उन्हें भी उस थाल को यथास्थान रखकर वहां से जाना पड़ा। इसके बाद उस नगर के राजा को जब ये बात पता चली तो वह राजा भी मंदिर में आया। राजा आगे आए और बोले, मैंने महादेव के मंदिर में बड़ी भारी दान दक्षिणा दी है, इसलिए ये थाल मुझे मिलना चाहिए। ऐसा कहकर राजा आगे बढ़े और थाल उठाया, लेकिन जैसे ही राजा ने थाल उठाया वह थाल तांबे का हो गया। ये देखकर महाराज भी लज्जित हुए और थाल को वापस उसी जगह पर रखकर एक तरफ खड़े हो गए। इसके बाद तो एक से बढ़कर एक धनी, दानी, महात्मा और भक्त वहां पधारे। सभी दावा करते कि हम भगवान के सबसे बड़े भक्त हैं और थाल को उठाने की कोशिश करते, लेकिन किसी के हाथ में कुछ तो किसी के हाथ में वह थाल कुछ बन गया, लेकिन सोने का नहीं रहा। तब लोगों को पता चला कि हम में से तो कोई भी महादेव का सच्चा भक्त ही नहीं है। उसी समय एक किसान को भी ये बात पता चली तो वह भी मंदिर में आया। वो बेचारा महीनों बाद आज चातुर्मास के सोमवार के शुभ अवसर पर Shiv जी के दर्शन करने आया हुआ था। गरीबी और गृहस्थी के बोझ तले दबा हुआ वह दिन रात खेतों में मेहनत मजदूरी करके अपना और अपने परिवार का पेट पाला करता था। बड़ी मुश्किल से गुजारा किया करता था। अभी रास्ते में वो आ ही रहा था कि उसे कोई भिखारी मिल गया और उससे कुछ खाने को मांगने लगा। किसान को उस पर दया आ गई। अपने खाने के लिए वह जो खाना लाया था उसने उस भिखारी को दे दिया। थाल के बारे में उस किसान ने भी सुना था, लेकिन उसने इस ओर कोई ध्यान ही नहीं दिया। वह सीधा मंदिर में गया और महादेव का पूजन करके बाहर आ गया। परिक्रमा करके जब वह जाने को हुआ तभी पीछे से एक व्यक्ति ने आवाज लगाई, भाई तुम भी थाल को उठाकर देख लो, हो सकता है तुम ही वो सच्चे भक्त हो जिसके लिए ये थाल आया है। किसान को लगा वो व्यक्ति उसका मजाक बना रहा है।
किसान ने हंसते हुए कहा, अरे भाई, मैं तो कभी कोई पूजा पाठ भी नहीं करता और महीनों में एक आध बार मंदिर आ पाता हूँ। मैं कहाँ से भगवान का सच्चा भक्त हुआ? तब वह व्यक्ति बोला, भाई हम तो देख चुके हैं, हमारी भक्ति तो दो कौड़ी की भी नहीं है। अब तुम भी अपना हाथ लगाकर देख लो, सोने का थाल मिले या ना मिले, लेकिन ये तो पता चल जाएगा कि तुम्हारी भक्ति में कितनी सच्चाई है। लोगों के बार बार कहने पर आखिरकार उस भोले भाले किसान ने जाकर वह थाल उठा ही लिया। लेकिन जैसे ही उसने थाल उठाया, लोगों के आश्चर्य का ठिकाना नहीं रहा। सोने का वह थाल रोशनी से जगमग जगमग करने लगा। ये सब देखकर लोगों में खुशियों की लहर दौड़ गई। सभी लोग उस भोले भाले किसान के जय जयकार लगाने लगे और पूछने लगे कि भाई, तुम ही तो भोले के सच्चे भक्त हो, अब हमें भी बता दो कि तुम ऐसी सच्ची भक्ति करते कैसे हो जिससे भोलेनाथ तुम पर इतने प्रसन्न हैं। तब वह सीधा साधा किसान बोला, भाई मैं कोई भी भक्ति नहीं करता, मैं तो केवल दिन भर अपने खेतों में काम करता हूँ और थोड़ा समय निकालकर जरूरतमंद लोगों की मदद कर दिया करता हूँ। इसके अलावा मैं तो कोई विशेष काम भी नहीं करता। लोग पूछने लगे, तुम लोगों की मदद क्यों करते हो? वह किसान हंसते हुए बोला, सुकून। दूसरों के चेहरे पर मुस्कान देखकर मुझे जो आनंद और खुशी मिलती है उसे मैं शब्दों में नहीं बता सकता। शायद यही कारण है कि महादेव मुझसे प्रसन्न है। प्रिय श्रोताओं, अब सुनिए शिवरात्रि के तीसरे पहर की पूजा की कहानी।
प्रिय श्रोताओं, Shiv भक्ति ने इतिहास के पन्नों पर एक चमत्कारी और सभी को आश्चर्य में डाल देने वाली घटना को हमेशा के लिए दर्ज कर लिया है। ये एक ऐसी घटना है जो ब्रह्म पुराण से ली गई है। जब से भगवान है तभी से उनके भक्त भी हैं और जब से भगवान की कथाएं हैं तभी से भक्तों की कथा भी शुरू होती है। बिना भक्तों के अकेले भगवान की कोई कथा लीला हो ही नहीं सकती, क्योंकि भक्त ही तो भगवान की लीला के प्रमुख अंग होते हैं। मृत्यु को कोई जीत नहीं सकता। स्वयं श्री ब्रह्मा जी भी चतुर्युगी के अंत में मृत्यु के द्वारा पर ब्रह्म में लीन हो जाते हैं, लेकिन भगवान Shiv ने कई बार मृत्यु को पराजित किया है, इसलिए वे मृत्युंजय और काल के भी काल महाकाल कहलाते हैं। ईश्वर के प्रिय भक्त का स्वामी स्वयं ईश्वर ही होता है, उस पर मृत्यु का भी अधिकार नहीं होता। मृत्यु के देवता स्वयं यमराज भी ईश्वर के भक्त पर जबरदस्ती करें तो यमराज जी भी मृत्यु से अछूते नहीं रह सकते। यह प्रसंग कोई काल्पनिक नहीं बल्कि महान Shiv भक्त राजा श्वेत के जीवन में घटित घटना पर आधारित है। प्राचीन काल में
कालंजर में शिवभक्त राजा श्वेत राज्य करते थे। उनकी भक्ति से उनके राज्य में किसी प्रकार की कोई कमी नहीं थी, कोई द्वेष, चिंता या अकाल नहीं था। बूढ़े होने पर राजा श्वेत अपने पुत्र को राज्य सौंपकर गोदावरी नदी के तट पर एक गुफा में शिवलिंग स्थापित कर भगवान Shiv की आराधना में लीन हो गए। अब वे राजा श्वेत से महामुनि श्वेत बन गए थे। उनकी गुफा के चारों ओर पवित्रता, दिव्यता और सात्विकता का राज्य था। निर्जन गुफा में मुनि ने Shiv भक्ति का प्रकाश फैलाया था। श्वेत मुनि को न तो कोई रोग था और न ही कोई शोक था, इसलिए आयु पूरी होने पर भी उन्हें उसकी अनुभूति नहीं हुई, क्योंकि उनका सारा ध्यान तो भगवान Shiv की भक्ति में ही लगा हुआ था। वे अभय होकर रुद्राध्याय का पाठ कर रहे थे और उनका रोम रोम Shiv जी की स्तुति से प्रतिध्वनित हो रहा था। यमदूतों ने मुनि के प्राण लेने के लिए जब गुफा में प्रवेश किया तो गुफा के द्वार पर ही उनके अंग शिथिल हो गए, वे सब जड़वत हो गए। वे गुफा के ही द्वार पर खड़े खड़े श्वेत मुनि की प्रतीक्षा करने लगे। इधर जब मृत्यु का समय निकलने लगा तो महाराज चित्रगुप्त ने यमराज जी से पूछा कि महाराज, श्वेत की आत्मा को लेकर यमदूत अभी तक क्यों नहीं आए? ये जानकर क्रोधित होकर स्वयं यमराज जी श्वेत के प्राण लेने के लिए पृथ्वी पर आ गए। गुफा के द्वार पर कांपते हुए यमदूतों ने यमराज से कहा, प्रभु, राजा श्वेत तो अब राजा न रहकर महामुनि हो गए हैं। वे शिवजी के परम भक्त और उनके द्वारा सुरक्षित हो गए हैं। अब तो हम उनकी ओर आंख तक उठाकर नहीं देख सकते। यमदूतों की बात सुनकर यमराज पाश लेकर श्वेत मुनि की कुटिया में प्रवेश कर गए। श्वेत मुनि उस समय भगवान Shiv की पूजा में लीन थे। अपने सामने विकराल शरीर वाले मृत्यु के देवता यमराज को देखकर वे चौंक पड़े और शिवलिंग को पकड़ते हुए यमराज से कहा, देव, आप यहाँ क्यों पधारे हैं? जब वृषभ ध्वज मेरे रक्षक हैं तो मुझे किसी का कोई भय नहीं। महादेव इस शिवलिंग में विद्यमान हैं, इसलिए आप यहाँ से चले जाइए। तब यमराज जी ने कहा, श्वेत, तुम मुझे नहीं जानते। तुम्हें मुझसे कोई भी त्रिदेव यानी ब्रह्मा, विष्णु, महेश भी नहीं बचा सकते। मैं तुम्हें यमलोक ले जाने के लिए आया हूँ। श्वेत मुनि ने निडरता से शिवलिंग को अंगों में भरते हुए यमराज से कहा कि आपने काल के भी काल महाकाल की भक्ति को चुनौती दी है। उमापति महादेव कण कण में विराजमान हैं और उनको पुकारने पर वे अपने भक्त की रक्षा करने के लिए अवश्य आते हैं। तब यमराज बोले कि मुझे शिवजी से भी कोई भय नहीं। ऐसा कहते हुए क्रोधित होकर यमराज ने हाथ में पाश लेकर श्वेत मुनि पर फंदा डाल दिया। श्वेत मुनि की रक्षा कर रहे भैरव बाबा ने यमराज को वापस लौट जाने की चेतावनी दी। Shiv भक्त पर मृत्यु का आक्रमण भैरव बाबा को बर्दाश्त नहीं हुआ और उन्होंने यमराज पर प्रहार कर दिया, जिससे मृत्यु के देवता वहीं शांत हो गए।
Shiv भक्त की रक्षा के लिए फिर भगवान Shiv के पुत्र कार्तिकेय जी भी वहां पहुंच गए और यमराज पर शक्ति अस्त्र से प्रहार कर दिया, जिससे मृत्यु के देवता यमराज की भी मृत्यु हो गई। यमराज की मृत्यु पर सभी देवता शिवजी से यमराज को पुनर्जीवित करने की प्रार्थना करने लगे। तब शिवजी ने देवताओं से कहा, मेरे और भगवान श्री विष्णु के जो भक्त हैं उनके स्वामी स्वयं हम हैं, इसलिए मृत्यु का भी हमारे भक्तों पर कोई अधिकार नहीं होता। स्वयं यमराज और उनके दूतों का उनकी ओर देखना भी पाप है और स्वयं यमराज भी हमारे भक्तों को अब प्रणाम करें। तब भगवान Shiv ने देवताओं के आग्रह को मानते हुए यमराज को पुनर्जीवित कर दिया। फिर यमराज ने उठकर श्वेत मुनि से कहा, संपूर्ण लोकों में अजय तुमने मुझे भी जीत लिया, अब मैं तुम्हारा अनुगामी हूँ। तुम भगवान Shiv की ओर से मुझे अभय प्रदान करो। श्वेत मुनि ने यमराज से कहा, भक्त तो विनम्रता की मूर्ति होते हैं। देव आपके भय से सत्पुरुष परमात्मा की शरण लेते हैं। तब प्रसन्न होकर यमराज जी वहां से अपने लोक को चले गए। प्रेम से बोलिए भैरव बाबा की जय, यमराज जी की जय। प्रिय श्रोताओं, आप सुनिए शिवरात्रि के चौथे यानी अंतिम पहर की कथा। Shiv पुराण में वर्णित कथा के अनुसार प्राचीन काल में चित्रभानु नाम का एक शिकारी था। जानवरों की हत्या करके वह अपने परिवार का पेट पालता था। वो एक साहूकार का कर्जदार था, लेकिन उसका ऋण समय पर नहीं चुका पाया। तब क्रोधित होकर साहूकार ने शिकारी को Shiv मठ में बंदी बना लिया। संयोग से उस दिन शिवरात्रि थी। साहूकार के घर पर पूजा हो रही थी। तब शिकारी भी ध्यानमग्न होकर भगवान Shiv संबंधी धार्मिक बातें सुनता रहा। चतुर्दशी को उसने शिवरात्रि व्रत की कथा भी सुनी। शाम होते होते साहूकार ने उसे अपने पास बुला लिया और ऋण चुकाने के बारे में बात की। तब शिकारी ने अगले दिन साहूकार का सारा कर्ज चुका देने की बात की। तब साहूकार ने उसे बंधन से मुक्त कर दिया। अपनी दिनचर्या की तरह वह शिकारी जंगल में शिकार करने के लिए निकला, लेकिन दिन भर बंदी गृह में रखने के कारण वह भूख प्यास से व्याकुल था। शिकार ढूंढता हुआ वह बहुत दूर निकल आया। जब अंधेरा हो गया तो उसने सोचा कि अब तो रात जंगल में ही बितानी पड़ेगी। तब वह उस जंगल में एक तालाब के किनारे एक बेल के पेड़ पर चढ़कर रात बीतने का इंतजार करने लगा। बेल के पेड़ के नीचे एक शिवलिंग था जो बेलपत्र से ढका हुआ था। शिकारी को इस बात का पता नहीं चला। पड़ाव बनाते समय उसने जो टहनियां तोड़ी वे संयोग से उस शिवलिंग पर गिरती चली गईं। इस प्रकार दिन भर भूखे प्यासे शिकारी का व्रत भी हो गया और शिवलिंग पर बिल्वपत्र भी चढ़ गए। एक पहर रात बीत जाने पर एक गर्भिणी हिरनी तालाब पर पानी पीने पहुंची।
शिकारी ने उसे देखा तो धनुष पर तीर चढ़ाकर जैसे ही डोरी खींची, हिरणी बोल उठी, मैं गर्भिणी हूँ, जल्दी ही बच्चे को जन्म दूंगी। तुम एक साथ इस तरह दो दो जीवों की हत्या करोगे जो ठीक नहीं है। मैं अपने बच्चे को जन्म देकर जल्दी ही तुम्हारे सामने आ जाऊंगी, तब तुम मुझे मार लेना। शिकारी ने प्रत्यंचा ढीली कर दी और हिरनी भी देखते ही देखते जंगली झाड़ियों में गायब हो गई। डोरी ढीली करने और चढ़ाने के वक्त कुछ बेलपत्र अनायास ही टूटकर शिवलिंग पर गिर गए। इस प्रकार उस शिकारी के द्वारा अनजाने में ही शिवरात्रि के प्रथम पहर की पूजा भी संपन्न हो गई। कुछ ही देर बाद एक और हिरनी उधर से निकली। शिकारी की खुशी का ठिकाना नहीं रहा। पास आने पर उसने धनुष पर बाण चढ़ाया। तब उसे देखकर हिरनी ने विनम्रतापूर्वक निवेदन किया, हे शिकारी, मैं थोड़ी देर पहले ऋतु से निवृत्त हुई हूँ, कामातुर विरहिणी हूँ, अपने प्रिय की खोज में भटक रही हूँ। अपने पति से मिलकर मैं जल्दी ही तुम्हारे पास आ जाऊंगी। तब शिकारी ने उसे भी जाने दिया। दो बार शिकार को खोकर अब उसका माथा ठनका। शिकारी चिंता में पड़ गया। रात का आखिरी पहर बीत रहा था। इस बार भी धनुष से लगकर कुछ बेलपत्र शिवलिंग पर जा गिरे और दूसरे पहर की पूजा भी संपन्न हो गई। तभी एक और हिरनी अपने बच्चों के साथ उधर से निकली। शिकारी के लिए यह स्वर्णिम अवसर था। उसने धनुष पर तीर चढ़ाने में अब बिल्कुल देर नहीं की। वह तीर छोड़ने ही वाला था कि हिरनी बोल उठी, हे शिकारी, मैं इन बच्चों को इनके पिता के पास छोड़कर आ जाऊंगी, इस समय तुम मुझे मत मारो। शिकारी हंसने लगा और बोला, सामने आए शिकार को छोड़ दूं? मैं इतना मूर्ख नहीं हूं। इससे पहले भी मैं दो बार अपना शिकार गंवा चुका हूं। मेरे बच्चे भी भूख प्यास से व्याकुल हो रहे होंगे। उत्तर में हिरनी ने कहा, जैसे तुम्हें अपने बच्चों की ममता सता रही है, ठीक वैसे ही मुझे भी। शिकारी, मेरा विश्वास करो, मैं इन बच्चों को इनके पिता के पास छोड़कर तुरंत वापस लौट आऊंगी। हिरनी का दीन स्वर सुनकर शिकारी को उस पर दया आ गई। उसने उस हिरनी को भी जाने दिया। शिकार के अभाव में तथा भूख प्यास से व्याकुल शिकारी अनजाने में ही बेल वृक्ष पर बैठा हुआ बेलपत्र तोड़ तोड़कर नीचे फेंकता जा रहा था। सुबह होने को ही तो उसे एक हष्ट पुष्ट हिरन उसी रास्ते पर नजर आया। शिकारी ने सोच लिया कि इसका शिकार तो वह अवश्य करेगा। शिकारी की तनी प्रत्यंचा देखकर वह हिरन विनीत स्वर में बोला, हे शिकारी, अगर तुमने मुझसे पहले आने वाली तीन हिरनियों और छोटे छोटे बच्चों को मार डाला है तो मुझे मारने में भी देर मत करो। मैं उन हिरनियों का पति हूँ। अगर तुमने उन्हें जीवन दान दिया है तो मुझे भी कुछ देर का जीवन देने की कृपा करो। मैं उन सब से मिलकर तुम्हारे सामने खुद ही उपस्थित हो जाऊंगा।
हिरन की ये बात सुनते ही शिकारी के सामने रात का पूरा घटनाचक्र घूम गया। उसने सारी बातें हिरन को सुना दी। जानकर हिरन बोला, मेरी तीन पत्नियां जिस प्रकार प्रतिज्ञा करके यहाँ से गई हैं, मेरी मृत्यु से वे अपने धर्म का पालन नहीं कर पाएंगी। इसलिए हे शिकारी, जैसे तुमने उन पर विश्वास करके उन्हें छोड़ा है, वैसे ही इस समय मुझे भी जाने दो। मैं उन सब के साथ तुम्हारे सामने जल्दी ही उपस्थित होता हूँ। शिकारी ने हिरन की बात मानकर उसे भी जाने दिया। इस प्रकार प्रातः हो गई। उपवास, रात्रि जागरण और शिवलिंग पर बिल्वपत्र चढ़ाने से अनजाने में ही उस शिकारी से शिवरात्रि की पूजा भी पूरी हो गई। पर अनजाने में ही की गई पूजा का परिणाम उसे तत्काल मिल गया। शिकारी का हिंसक हृदय निर्मल हो गया, कोमल हो गया। अब उसके हृदय में भगवत शक्ति का वास हो गया। थोड़ी ही देर बाद देखते ही देखते वह हिरन अपने पूरे परिवार के सहित उसके सामने उपस्थित था, ताकि वह उन्हें मारकर शिकार कर सके। किंतु जंगली पशुओं की ऐसी सत्यता, सात्विकता और सामूहिक प्रेम भावना देखकर शिकारी को बड़ी ग्लानि हुई। उसे खुद से बड़ी शर्मिंदगी हुई। उसने उस मृग परिवार को जीवन दान दे दिया। अनजाने में शिवरात्रि के व्रत का पालन करने पर भी शिकारी को अंत में मोक्ष की प्राप्ति हुई। जब मृत्यु काल में यमदूत उसके जीव को ले जाने आए तो शिवगणों ने उन्हें वापस भेज दिया और शिकारी को शिवलोक ले गए। भगवान Shiv की कृपा से ही अपने इस जन्म में राजा चित्रभानु अपने पिछले जन्म को याद रख पाए तथा महाशिवरात्रि के महत्व को जानकर उसका अगले जन्म में भी पालन कर पाए। हर हर महादेव। ये थी शिवरात्रि के चारों पहरों की कथाएं। अब सुनिए द्वादश ज्योतिर्लिंग स्तोत्र का हिंदी अनुवाद। जो Shiv अपनी भक्ति प्रदान करने के लिए सौराष्ट्र प्रदेश में दयापूर्वक अवतरित हुए हैं, चंद्रमा जिनके मस्तक का आभूषण बना है, उन ज्योतिर्लिंग स्वरूप भगवान श्री सोमनाथ की मैं शरण में जाता हूँ। जो ऊंचाई के आदर्शभूत पर्वतों से भी बढ़कर ऊंचे श्री शैल के शिखर पर, जहाँ देवताओं का अत्यंत समागम रहता है, प्रसन्नतापूर्वक निवास करते हैं तथा जो संसार सागर से पार कराने के लिए पुल के समान है, उन एकमात्र प्रभु मल्लिकार्जुन को मैं नमस्कार करता हूँ। संत जनों को मोक्ष देने के लिए जिन्होंने अवंतीपुरी वर्तमान में उज्जैन में अवतार धारण किया है, उन महाकाल नाम से विख्यात महादेव जी को मैं अकाल मृत्यु से बचाने के लिए प्रणाम करता हूँ। जो सत्पुरुषों को संसार सागर से पार उतारने के लिए कावेरी और नर्मदा के पवित्र संगम के निकट मानधाता के पुर में सदा निवास करते हैं, उन अद्वितीय कल्याणमय भगवान ओंकारेश्वर का मैं स्तवन करता हूँ। जो पूर्वोत्तर दिशा में चिता भूमि वर्तमान में वैद्यनाथ धाम के भीतर सदा ही गिरिजा के साथ वास करते हैं, देवता और असुर जिनके चरण कमलों की आराधना करते हैं, उन श्री वैद्यनाथ को मैं प्रणाम करता हूँ।
जो दक्षिण के अत्यंत रमणीय सदंग नगर में विविध भोगों से संपन्न होकर आभूषणों से भूषित हो रहे हैं, जो एकमात्र सद्भक्ति और मुक्ति को देने वाले हैं, उन प्रभु श्री नागनाथ जी की शरण में मैं जाता हूँ। जो महागिरी हिमालय के पास केदार श्रृंग के तट पर सदा निवास करते हुए मुनीश्वरों द्वारा पूजित होते हैं तथा देवता, असुर, यज्ञ और महान सर्प आदि भी जिनकी पूजा करते हैं, उन एक कल्याणकारक भगवान केदारनाथ का मैं स्तवन करता हूँ। जो गोदावरी तट के पवित्र देश में सह्य पर्वत के विमल शिखर पर वास करते हैं, जिनके दर्शन से तुरंत ही पातक नष्ट हो जाता है, उन श्री त्र्यंबकेश्वर का मैं स्तवन करता हूँ। जो भगवान श्री रामचंद्र जी के द्वारा ताम्रपर्णी और सागर के संगम में अनेक बाणों द्वारा पुल बांधकर स्थापित किए गए, उन श्री रामेश्वर को मैं नियम से प्रणाम करता हूँ। जो डाकिनी और शाकिनी वृंद में प्रेतों द्वारा सदैव सेवित होते हैं, उन भक्ति हितकारी भगवान भीमशंकर को मैं प्रणाम करता हूँ। जो स्वयं आनंद कंद हैं और आनंद पूर्वक आनंदवन वर्तमान में काशी में वास करते हैं, जो पाप समूह के नाश करने वाले हैं, उन अनाथों के नाथ काशीपति श्री विश्वनाथ की शरण में मैं जाता हूँ। जो इलापुर के सुरम्य मंदिर में विराजमान होकर समस्त जगत के आराधनीय हो रहे हैं, जिनका स्वभाव बड़ा ही उदार है, उन घृष्णेश्वर नामक ज्योतिर्मय भगवान Shiv की शरण में मैं जाता हूँ। जय भोलेनाथ। इसी स्तोत्र के साथ ही आज की वीडियो भी समाप्त हुई। उम्मीद है आपको पसंद आई होगी। अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना भूल गए हो तो जरूर कर लीजिएगा।